नमस्ता, मेरा नाम अक्या पुक्ता, मेरे साथ मिक्ड़ब। आजकल लोग जो बजार से सब्जेक्ट नितके ना रहा हैं, तो हमारे मलों में बंद में यह संका आ रही है कि कहीं यह सब्जी हमारी संक्रमें तो नहीं है। कई लोगों को देखा जारा है कि इस सब्जी को गर्मे लाके साबू के पानी से या फिर किसी और केमिकल की मनद से इसको साफ कर रहे हैं। जबकि ऐसा करना हमारे स्वास्त के लिए अच्छा नहीं है। तो अगर साबू से नहीं होएंगे तो कैसे दोना है। इसके लिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जब भी आप सब्जी खृत के लाएं। तो सबसे पहले जिस जगे आप तरह के सब्जी रख देगे। उसको साबून के पानी सेख 스त नहीं को साब करने के बार अपने हादों को पी अच्छे मंद से साव करने ने के बाद हमे पांपने अच्छी करिक्तार से सबन से दोएको कर सावन नहीं को और कि quarters topic बढ़ां गार वर्म Beim यह आदोने के बार आप लोग सब्सक्रेयों को फल्क कलने मानी में इसको अविडादे की ग्रोग को इस सब्जी को निकालके इसको चलते हुए नल में चलते हुए पानी से अच्छी तरीके से इसको दोगे, इसको रेक चली में सोल रखे रहे। सब्जियों को अच्छी परकार सबने के बादों इसको यहां पर अपने स्टोर कर गया है और इसका पानी निगरने का उनलों की निजाता हुए इसको हमें काम होग कर सकते हैं कि जो हमारे मत्यदार परत वाली सब्जिया है तो उनके हम लोग उपर के 2-3 परत को खटा सकते हैं तो खानी का रखना हो लेकिन हमारी सब्जियों को एक से दो दिनों में खराल करते हैं अब बात आती है कि सब्जियों को साबूल के पानी से या कैमिकल से क्यों रखना है तो साबूल के पानी या कैमिकल सब्जियों में छोटे-छोटे च्छित्र होते हैं और जब इसको पकाईएंगे तो उसके बाद ये पूरी की बड़ी दरीके से खाने ही हो कि हो जाएका और कि टाड़ी मुख हो जाएगा अगर आगे आपसे एक और निदेदर की सरकार मुखारा समय समय पर जानी किये चाहर है इसा इंदेशों का पाला सक्ति से कर रहे और घर पर रहे शुरक्षित है करने वाद